हेलो फैमिली, वापस आ चुके हैं हम लोग The Return of Devil के एक और न्यू एपिसोड के साथ। और आप लोग को वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को subscribe कर देना और comment में मुझे अपनी राय ज़रूर से ज़रूर बताना। तो एपिसोड के स्टार्टिंग में वहाँ पे दिखाते हैं कि पेंटाग्राम फेस्टिवल जो होता है वो ऑफिशियली वहाँ पे स्टार्ट हो जाता है। उस फेस्टिवल के स्टार्ट होते हुए वहाँ पे कॉरिडोर यानी ऊपर के ऊपर दिखाते हैं सारे का सारा जो सील होता है, मतलब जगह होता है, वो सारा का सारा जगह फुल होता है। मिस्किर वहाँ पे अपने स्टूडेंट लोग के साथ आ जाती है, बोलती है ये एंट्रेंस पोर्टल है और इसके आगे बस तुम लोग के भरोसे में छोड़ के यहाँ से जा रही हूँ। तो वहाँ पे यू होती है और अबिगुल होती है। अबिगुल जो होती है यू से बोलती है कि यू क्या तुम सच में वो जो एंटीटोड वो प्रिंस ऑफ किंज को यानी कि रजल को दे दिया? यू बोलता है हाँ, मास्टर कीर ने मुझसे कहा था कि प्रिंसेस लूना को कुछ न्यूज़ मिला था कि उसकी जो मैरिज कॉन्ट्रैक्ट था वो टूट चुका है, इसमें मैंने उसको एंटीटोड दे दिया। अबिगुल उससे बताती है कि ये तो काफ़ी कम कीमत होगी ना उसको एंटीटोड देने की, वो तो तुम्हें मारना चाहता था तो तुमने उसको एंटीटोड क्यों दे दिया? ये बोलता है कि फॉर्चुनेटली ये अच्छी बात है कि कोई मुझे इतनी आसानी से नहीं मार सकता, ना ही वो रजल मार सकता है। साथ ही वहाँ से वो लोग वहाँ पे खड़े होते हैं, लेकिन तभी उसके सामने कुछ बंदे आ जाते हैं। मिस्किर बोलती है ये तो जेस्टर पॉलेट, जेस्टर पॉलेट वहाँ पे आ जाता है जो कि एम्पायर का एक सेज भी होता है। वो वहाँ पे आता है, बोलता है ये तो काफ़ी अच्छा कोइंसिडेंस है ना कि रॉयल अकेडमी भी यहीं पर आ चुकी है। साथ ही वो मिस्किर से बोलता है मिस्किर तुमसे मिल काफ़ी समय बाद मिल रहा हूँ, लेकिन तुम अभी तो तक भी वैसी सुंदर हो जैसे काफ़ी समय पहले हुआ करती थी। वो वहाँ पे आ जाती बोलती कि तुम, तुम तो इम्पेरियल सेज हो ना, तुम तो इस सब मामले में दखल नहीं देते थे, तुम तो हमेशा research करते रहते थे, लेकिन तुम अचानक से इस तरह के कॉमर्शियल कंपटीशन में इंटरेस्ट कब से दिखाने लगे। साथ ही जो ऐसा होती बोलती कि ये पॉलेट मतलब यहाँ पे वो बंदा भी होगा जिसको यू ने हरा के उससे वो तलवार छीनी थी। वो बंदा जो होता है जेस्टर पॉलेट, वो फिर बताता है कि हाँ मुझे इन सब के ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं, लेकिन मुझे इस चीज़ में इंटरेस्ट है कि वो जो डेविल यहाँ पे सील किया गया था काफ़ी समय पहले वो यहीं पे है। और यहाँ पे एक अंडरग्राउंड मेज भी है जो कि काफ़ी लाजवाब लगता है देखने में, तो मैं ऐसा अपॉर्चुनिटी कैसे मिस कर सकता हूँ, मैं इसे ज़रूर देखूँगा। लेकिन वहाँ पे दिखाते हैं जो पॉलेट होता है काइल पॉलेट, वो काफ़ी ज़्यादा गुस्से में होता है क्योंकि उसकी तलवार उन लोगों ने छीन ली होती है। फिर जेस्टर पॉलेट जो होता है वो मिस किर से बोलता है कि मैंने सुना था कि तुम्हारी जो टीम है वो आधे महीने पहले चेंज हो गई थी और तुम्हारे टीम में एक बंदा है जिसका नाम यू है, क्या मैं सही बोल रहा हूँ? यू बोलता है कि ये, ये मेरी बात क्यों कर रहा है, अब इसे मुझसे क्या काम है। मिस्किर बोलती है कि क्या तुम हमारा रास्ता छोड़ोगे, हमें जाना, हमें लेट हो रहा है। बोलता है कि हाँ क्यों नहीं, आप जा सकते हो मिस्किर, मैं आपको और ज़्यादा लेट नहीं करने वाला हूँ, चलो आपसे मिलता हूँ बाद में। साथ ही वो वहाँ से वहीं रह जाता है और मिस्किर वहाँ से आगे की तरफ वहाँ से निकल जाती है। लेकिन यूज होता है उस बंदे की तरफ देखता है तो वो बंदा उसके कंधे पर हाथ रखता है और उसे कुछ बोलने की कोशिश करता है, बोलता है कि काफ़ी समय से तुम्हारे पास हिल्फी है, मुझे ये पता चला, लेकिन वो अब और ज़्यादा देर तक नहीं रहेगी। यू बोलता है ये अब इसने ऐसा क्यों कहा कि वो हिल्फी मेरे हाथ में नहीं रहेगी, क्या ये मुझसे वो छीनने की कोशिश करने वाला है। साथ ही मिस्किर और बाकी के जितने भी पाँचों स्कूल के प्रिंसिपल्स होते हैं वो सब जाके वहाँ पर एक जगह होता है स्पेशल स्टेज, वहाँ पे जाके बैठ जाते हैं। साथ ही कोई बंदा आता है और उन लोग से कुछ कहता है। तभी जो अनाउंसर होती है बताती है कि मैच स्टार्ट होने से पहले यानी कंपटीशन स्टार्ट होने से पहले ऑर्गेनाइजर को दो न्यूज़ मिला है और इस वजह से
टूर्नामेंट कुछ समय के लिए डिले हो सकता है। साथ ही वहाँ पे जो अनाउंसर होती है वो अनाउंस करती है कि फ्लेम एम्पायर जो मैजिक एकेडमी है और the magic institute of Kings kingdom है, उन दोनों के लीडर जो है पता नहीं किसी वजह से अनफिट हो चुके हैं और इस टूर्नामेंट में इवेंट में भाग नहीं ले सकते। इसलिए उन दोनों के दोनों जो भी स्कूल थे उनके जो लीडर होंगे उन दोनों को रिप्लेस कर दिया जाएगा उन्हीं कॉलेज के किसी और स्टूडेंट के द्वारा। वो साथ ही बताती है कि जो टीम लीडर होने वाली फ्लेम एम्पायर मैजिक एकेडमी का, उसको रिप्लेस कर दिया गया है प्रिंसेस लूना की वजह से, मतलब प्रिंसेस लूना उस टीम लीडर को रिप्लेस करेगी। साथ ही प्रिंसेस लूना जो थी वहाँ पे स्टेज पे आ जाती है। ये देख के वहाँ पे जितने भी बंदे होते हैं, मिस कीर होती है, बोलती क्या लूना ये यहाँ पे कब आ गई। सारे बंदे जो भी वहाँ पे बैठे होते हैं ऑडियंस में बोलते हैं वाह ये तो सच में हमारी प्रिंसेस लूना है। वो लोग बात करने लगते हैं कि ये तो काफ़ी अच्छी बात है ना कि हम लोग फर्स्ट टाइम प्रिंसेस लूना को किसी टूर्नामेंट में पास पार्टिसिपेट करते हुए देख रहे हैं। मिस कीर जो होती है उस स्कूल के, उस अकेडमी के प्रिंसिपल के पास चली जाती है, बोलती है कि प्रिंसिपल डेकर आखिर यहाँ पे चल क्या रहा है। उस बंदे का नाम डेकर होता है जो कि उस फ्लेम एम्पायर मैजिक एकेडमी का प्रिंसिपल भी होता है। वो बंदा बताता है कि ओरिजिनली जो हमारा टीम लीडर था वो पता नहीं अनफिट हो गया है और मुझे पता नहीं उसके साथ क्या हुआ, लेकिन फिर भी तुम्हें ये मालूम होना चाहिए कि हमारा जो हा-, हा-, हाइनेस है, मिस प्रिंसेस लूना है, वो हमारी एक रजिस्टर्ड स्टूडेंट है हमारी एकेडमी में, इसलिए हम लोग को कोई ना कोई तो अरेंजमेंट करना था, तो हम लोगों ने इनसे बात कर ली। साथ ही अनाउंसर जो होता है वो फिर से अनाउंस करता है कि the leader of magic institute of Kings Kingdom वो रिप्लेस कर दिया गया है। मिस कीर बोलती है क्या ये बंदा यहाँ पे क्यों आ गया। साथ ही वहाँ पर स्टेज पे दिखाते रेजल आ जाता है और वो अनाउंसर अनाउंस करता है कि second prince of Kings Kingdom prince Laser हमारे सेकंड लीडर को रिप्लेस करेंगे। साथ ही सारे बंदे, सारे जितने भी प्रिंसिपल होते हैं वो अपने कलीग प्रिंसिपल की तरफ देखने लगते हैं, मतलब कि उस किंग्स किंगडम के एकेडमी वाले लीड प्रिंसिपल की तरफ देखने लगते हैं। बोलता है कि नहीं तुम्हें हम तुम्हें तुम लोग को मेरे ऊपर ऐसे नज़र रखने की जरूरत नहीं, मुझे भी फोर्स किया गया था। साथ ही अनाउंसर फिर से अनाउंस करता है कि ये टूर्नामेंट जो है वो काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन होने वाला है, इसलिए ये टूर्नामेंट को सीधा हम लोग बिग स्क्रीन पे जो है ब्रॉडकास्ट करने वाले हैं, लाइव स्ट्रीम करने वाले हैं। और बताते हैं कि हर एक कंटेस्टेंट को एक मैजिक कैमरा फॉलो करेगा जो कि उसके साथ चलेगा और उसकी करीबी जानकारी हम लोग को देगा। और सारे पंद्रह के पंद्रह फॉलोअर जितने भी कंटेस्टेंट हैं उन सबको बड़े स्क्रीन पे हम लोग एक साथ देख सकेंगे। साथ ही यूज होता है अपने वाले कैमरे को पकड़ने की कोशिश करता है, लेकिन अनाउंसर फिर से बोलती है कि प्लीज़ कंटेस्टेंट कोई भी अपने जो कैमरा है उसको टच करने की कोशिश ना करे, इससे थोड़ा हम लोग को दिक्कत हो सकता है। साथ ही वहाँ पे अनाउंस होता है the portal of the first maze, मतलब कि जितने भी बंदे उन सबको उस मेज के अंदर डालना डाला जा रहा होता है। यू बोलता है कि ये कैमरा इसको मैं फर्स्ट टाइम देख रहा हूँ, इसमें कुछ ना कुछ तो अच्छा लग रहा है, मुझे ये काफ़ी ज़्यादा पसंद आया। साथ ही जितने भी पंद्रह कंटेस्टेंट होते हैं वो लोग अपने पोजीशन में चले जाते हैं, उन लोग को टेलीपोर्ट करके सीधा का सीधा उस मेज के अंदर डाल दिया जाता है। सारे बंदे चिल्ला रहे होते हैं कि टूर्नामेंट ऑफिशियली बिगिन हो गया, वो अब काफ़ी ज़्यादा मज़े आने वाला है। साथ ही में नेक्स्ट सीन दिखाते हैं कि सारे बंदों का जो कैमरा होता है उन सबसे उन सब की फाइट दिखाई जा रही होती है जो कि उन सब मैच के अंदर कर रहे होते हैं। वो अनाउंसर फिर से अनाउंस करती है कि कंपटीशन जो है फाइनली स्टार्ट हो गया और सारे पार्टिसिपेट जो मैच के अंदर जा चुके हैं। और चूँकि हम लोग को पता है कि सारे बंदे बस कीज़ को ढूँढने वाले हैं और कीज़ को ढूंढते ढूंढते उन लोगों को किसी ना किसी डीमन का सामना करना पड़ सकता है, डीमन या फिर किसी दूसरे अकेडमी के जो कंपटीटर है उनके उनके सामना करना पड़ सकता है। साथ ही में एक घंटे बाद फर्स्ट लेयर के फ्लोर के की स्टोरेज रूम का दिखाया जाता है। वहाँ पे एक लड़की आ जाती है, बोलती है कि फाइनली मैंने इसे ढूंढ लिया। उस लड़की के पीछे कोई और बंदा आ जाता है, बोलता है कि इतने दूर चलने के बाद मुझे पता चला कि फाइनली ये कि यहाँ पे वो बंदा और कोई नहीं, हमारा लड़का मतलब हमारा हीरो यू होता है। यू वहाँ पे आता बोलता है वाह मुझे तो यहाँ पे की भी मिल गई और एक लवली यंग लेडी भी मिल गई, मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है। तभी वो लड़की जो होती है पीछे यू की तरफ देखती बोलती कि ये बंदा यहाँ पे क्यों आ गया। साथ ही वो अपने एक स्पेशल मैजिक जिसका नाम विंड एक्सेलरेशन मैजिक होता है उसको यूज करती है। उसके पीछे तितलियों के जैसा, तितली के जैसा पंख आ जाता है और वो काफ़ी रफ्तार के साथ चाबी के आगे जंप कर देती, मतलब चाबी लेने के लिए जंप कर देती, बोलती ये चाबी तो मेरा ही, ये की तो मेरा ही होगा। लेकिन तभी उसके पीछे कोई चीज़ आता है और उसको लपेट लेता है। उस लड़की को पता भी नहीं चलता, वो काफ़ी ज़्यादा शौक हो जाती है, बोलती है अब यहाँ पे क्या आ गया। वो जैसे पीछे की तरफ मुड़ के देखने की कोशिश करती है, लेकिन वो जो चीज़ होता है जिसने उस चीज़ मतलब कि उस लड़की को लपेटा होता है वो उसको इधर से उधर उछाल के अपनी तरफ खींचना स्टार्ट कर देता है। साथ ही वो लड़की को अपने अंदर खींच लेता है। यूँ वहाँ पे अभी खड़ा होता है, कुछ भी नहीं करता। ये बोलते अब यहाँ पे ये क्यों आ गया। वहाँ पे सामने की तरफ दिखाते तो वहाँ पे एक बड़ा सा मेंढक होता है जिसने उस प्रिंसेस को, उस लड़की को खा लिया होता है और वो लड़की उसके मुंह में जाके फंसी हुई होती है। ये बोलता है ये ये तो एक बी क्लास का मॉन्स्टर है, लेकिन ये यहाँ पे क्या कर रहा है। तभी दिखाते हैं उस मॉन्स्टर ने जिस लड़की को खाया होता है उस लड़की के अंदर से एनर्जी निकल रही होती है और वो एनर्जी जो होता है उस मॉन्स्टर के अंदर से भी आ रही होती है और मॉन्स्टर को भी कुछ भी ज़्यादा समझ नहीं आता। लेकिन तभी दिखाते वो लड़की जहाँ पे उसके मुंह में गिरी हुई होती है उसके इधर गिद्र जो होता है एक अजीब सा फॉर्मेशन मतलब टेलीपोर्टेशन मैजिक एक्टिवेट होता है और वो लड़की लड़की जो थी शायद थी उस कंपटीशन से बाहर, मेज से बाहर टेलीपोर्ट हो जाती है। वहाँ पे जितने भी डॉक्टर्स होते बोलते हैं जल्दी करो जल्दी करो। वो जो ब्लू आइड जायंट फ्रॉग था उसका जो स्लेवा होता है वो काफ़ी ज़्यादा टॉक्सिक होता है, इसलिए हम लोग को सबसे पहले एंटी टॉक्सिक एंटीडोट को यूज करना होगा। साथ ही अनाउंसर जो अनाउंस करते हैं कि हमारी फेटिया जो कि magic academy of the kingdom से रिलेट करती थी, वहाँ से की एक कंटेस्टेंट थी, वो हमारे फर्स्ट लेयर के गार्जियन से हार गई और उसने की को भी मतलब कि हार गवा दिया। बस एक स्टेप दूर थी वो की से और वो हार गई।
साथ ही बाहर में उस लड़की के जो प्रिंसिपल होती है वो लड़की बताती है कि हर स्टूडेंट के हाथ में एक अजीब सा फॉर्मेशन बना हुआ है जिसमें अगर वो किसी भी मोड पे कंपटीशन को आगे कंटिन्यू नहीं कर पाती है तो इमीडिएटली टेलीपोर्ट बाहर हो जाएगी और उसकी जान बच जाएगी। लेकिन वो फिर बोलती कि मिस किरा आपको ज़्यादा चिंता करने की ज़रूरत नहीं अपने स्टूडेंट के बारे में जो कि मैजिक को नहीं जानता है, वो काफ़ी जल्दी बाहर आ जाएगा और उसको फिर मैज मेडिकल अटेंशन की ज़रूरत पड़ेगी जब तक वो मर नहीं जाता। मिस किरा बोलती अच्छा तुम काफ़ी ज़्यादा खुश लग रही हो, अगर ऐसा नहीं हुआ मेरे स्टूडेंट को बाहर, मेरा स्टूडेंट जो बाहर नहीं आया तो तुम्हारा तो दिल टूट जाएगा, है ना। साथ ही बोलती है कि चलो कोई बात नहीं, वैसे भी तुम्हारी स्टूडेंट जो बाहर आ चुकी है तो सबसे पहले तुम्हें जाके उससे चेक करना चाहिए, ना कि दूसरे स्टूडेंट पे ध्यान देना चाहिए। बोलती है कि तुम्हारा इन सबसे क्या मतलब है। वहाँ पे एक और बंदा होता है, बताता है कि ये जो ग्रीन आई जायंट फ्रॉग है वो एक्सट्रीमली काफ़ी मतलब काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है, काफ़ी उस पर मैजिक कम, बहुत कम ही काम करता है और वो अगर किसी की प्रोटेक्शन कर रहा है तो उससे वो की लेना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है। आपको अगर इसे हराना होगा तो कम से कम दो बंदों की ज़रूरत पड़ेगी। लेकिन वहाँ पे एक और जो बंदा होती है, मतलब वहाँ की प्रिंसिपल होती है, वो बताती है कि ये तो काफ़ी ज़्यादा बुरी बात है कि वहाँ पे अभी बस एक लौता लड़का है जो कि मैजिक को भी यूज नहीं कर सकता। मुझे लगता है कि अगर वो उस चाबी को नहीं ले पाएगा तो चाबी जो ऑटोमेटिकली सेकंड फ्लोर पर ट्रांसफ़र हो जाएगा और वो बंदा ऑटोमेटिकली बाहर आ जाएगा। मिस्किट बोलती नहीं, ऐसी ऐसा कभी नहीं होगा। लेकिन तभी वहाँ पे अनाउंसर जो होती है अनाउंस करती है, बोलती है ये तो काफ़ी ज़्यादा अनबिलीवेबल है। सारे बंदे भी काफ़ी ज़्यादा शौक हो जाते हैं क्योंकि यू ने उस चाबी को अपने हाथ में उठा लिया होता है और वो फ्रॉक कुछ भी नहीं करता। अनाउंसर अनाउंस करता है कि फर्स्ट फ्लोर का जो विनर है वो यू है, जो कि इंपीरियल रॉयल अकेडमी से बिलोंग करता है। बताती है कि पता नहीं कौन सा रीजन है, लेकिन ये जो ग्रीन आइड जायंट फ्रॉग है उसने उस पर अटैक नहीं किया और वो बस वहाँ खड़े खड़े देख रहा है और यू ने उस चाबी को उठा लिया है। वहाँ पे जो प्रिंसिपल थोड़ी देर पहले कुछ बोल रही थी वो काफ़ी ज़्यादा शौक हो जाती है और मिसकी भी काफ़ी ज़्यादा शौक हो जाते हैं। वहाँ पे सारे बंदे भी काफ़ी ज़्यादा शौक होते बोलते हैं अचानक से यहाँ पे क्या हो गया, क्या वही ये वही furious blue eyed giant frog है जो थोड़ी देर पहले उस लड़की पे अटैक कर रहा था, उसको मार डालने वाला था। बोलता है हाँ हाँ मुझे लगता है ये जो ऑर्गेनाइजर है ये इस बच्चे की हेल्प कर रहे हैं, इसलिए ये लड़का तो इतने आराम से चाबी ले पाया है। वो यूज होता है उससे पूछता है कि क्या तुम्हें ये चाबी नहीं चाहिए, मैं ये चाबी को ले लूँ। वो फ्रॉग कुछ भी नहीं कहता, ये बोलता है मुझे लगता है कि तुम मुझे रोकना नहीं चाहते, चलो ठीक है मैं इस चाबी को ले लेता हूँ। लेकिन वो फ्रॉग तभी जो होता है पीछे की तरफ धड़ाम से गिर जाता है, मतलब वो यू से फाइट करना नहीं चाहता। ये देख के अनाउंसर भी काफ़ी ज़्यादा शौक हो जाते हैं, बोलते हैं ये जो ब्लू आइड जायंट फ्रॉग था वो अचानक से पीछे गिर गया, मुझे पता नहीं ये कंटेस्टेंट यू है, इसने कुछ किया या नहीं किया। यू बोलता है कि तुम काफ़ी ज़्यादा स्मार्ट हो कि मेरे साथ फाइट नहीं करना चाहते। साथ ही वहाँ पे जो कैमरा लगा होता है फुल स्क्रीन वाला ब्रॉडकास्ट वाला, उसमें अनाउंस होता है, अनाउंसर अनाउंस करती है कि फर्स्ट फ्लोर का जो विनर है वो इंपीरियल रॉयल अकेडमी है, इसलिए हम लोग चलिए बाकी के दो फ्लोर पे नज़र डालते हैं कि आगे के फ्लोर पे क्या हो रहा है। और इसी के साथ जो हमारा ये एपिसोड होता है ये एपिसोड यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है। तो अगर आप लोग को एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे पहली बार आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, stay happy, spread love.